नमस्कार दोस्तों, Educational Talks में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे basic cosmetology में पूछे जाने वाले जीके के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और दोस्तों हर क्वेश्चन के लिए आपको 10 से 12 सेकंड का समय भी दिया जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों समय को न गवाते हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, मालिश के किस प्रकार में अंगूठे और अंगुलियों को गोल गोल घुमाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा मालिश के सर्कुलर स्ट्रोक प्रकार में अंगूठे और उंगलियों को गोल गोल घुमाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, टैटू का प्रकार कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी टैटू के प्रकार हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कंडीशनिंग के लिए किसका प्रयोग कर सकते हैं? तो इसका सही आंसर होगा कंडीशनिंग के लिए उपरोक्त सभी का प्रयोग कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सॉफ्ट स्कैल्प कहाँ दिखता है? तो इसका सही आंसर होगा सॉफ्ट स्कैल्प ऊपर दिखता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गलत मुद्रा से क्या नुकसान हो सकता है? तो इसका सही आंसर होगा गलत मुद्रा से गर्दन एवं पीठ में दर्द हो सकता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कंघे इत्यादि साफ करने के लिए कितने परसेंट फॉर्मेलिन का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से 10% फॉर्मेलिन का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, साइड बॉन्ड कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा साइड बॉन्ड दो प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रक्रिया में पिगमेंट अणु कॉर्टेक्स तक पहुंचकर बालों को रंग प्रदान करता है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से परमानेंट प्रक्रिया में पिगमेंट अणु कॉर्टेक्स तक पहुंचकर बालों को रंग प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बादाम और नींबू के ब्लीच में मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा इसके लिए ग्लिसरीन उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पिन कलर बनाने की महत्वपूर्ण तकनीक क्या है? तो इसका सही आंसर होगा इसकी महत्वपूर्ण तकनीक पुलिंग है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेहंदी का पेस्ट किस पौधे की सूखी पत्तियों के पाउडर से बनाया जाता है?
तो इसका सही आंसर होगा यह हीना पौधे की सूखी पत्तियों के पाउडर से बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, टैटू बनाते वक्त स्टूडियो कर्मचारी को किसका प्रयोग करना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा इसको लेटेक्स दस्ताने का प्रयोग करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाथों पर हीना लगाने से पहले क्या कर लेना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा पेच टेस्ट कर लेना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, श्रेडिंग शुरू करते समय आईब्रो पर किसकी परत लगाई जाती है? तो इसका सही आंसर होगा पाउडर की परत लगाई जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सूखे बालों के लिए किस आदर्श कंडीशनर पर निशान लगाने पड़ते हैं? तो इसका सही आंसर होगा सूखे बालों के लिए क्रीम कंडीशनर पर निशान लगाने पड़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मनुष्यों में गर्भावधि के दौरान भ्रूण के बाल के रोम कितने सप्ताह तक बन जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा बाईसवें सप्ताह तक बन जाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा उत्पाद चेहरे के रोम छिद्रों को भरकर एक चिकना बेस प्रदान करता है? तो इसका सही आंसर होगा प्राइमर चेहरे के रोम छिद्रों को भरकर एक चिकना बेस प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, परमिंग लोशन को कहां नहीं लगाना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा परमिंग लोशन को उपरोक्त में से किसी जगह पर भी नहीं लगाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कितने घंटे पूरे होने पर टैटू पर से बैंडेज हटानी चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा 24 घंटे पूरे होने पर टैटू से बैंडेज हटानी चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दो प्राथमिक रंगों को समान रूप से मिलाने के बाद कौन सा रंग प्राप्त होता है? तो इसका सही आंसर होगा तब सेकेंडरी रंग प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अमोनियम यौगिक सामान्यतः किस अनुपात में प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा यह एक रेशियो हजार के अनुपात में प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्राचीन इजिप्ट के लोग बालों को परम करने के लिए किस पर लपेटते थे?
तो इसका सही आंसर होगा ये लकड़ी पर लपेटते थे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्वचा को ताज़ा करने के लिए फ्रेशर किस प्रकार की त्वचा पर मेकअप लगाने से पहले लगाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा यह शुष्क त्वचा पर लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस बॉन्ड को गर्मी या पानी से नहीं तोड़ा जा सकता? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से डाइसल्फाइड बॉन्ड को गर्मी या पानी से नहीं तोड़ा जा सकता। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पैर के तलवे से मोटी चमड़ी को हटाने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा पैर के तलवे से मोटी चमड़ी को हटाने के लिए ऑरेंज वुड घड़ी का इस्तेमाल किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सर्दी के मौसम में त्वचा को किस फेशियल की आवश्यकता होती है? तो इसका सही आंसर होगा उसको हाइड्रेटिंग फेशियल की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संतुलित भोजन में निम्न में से क्या क्या पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा संतुलित भोजन में निम्न में से वसा, प्रोटीन और खनिज उपरोक्त सभी पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्वचा कितनी परतों से बनी होती है? तो इसका सही आंसर होगा त्वचा तीन परतों से बनी होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गोल चेहरे पर किस प्रकार के बाल रखने चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा गोल चेहरे पर लंबे बाल रखने चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, टैटू के द्वारा क्या हो सकता है? तो इसका सही आंसर होगा टैटू के द्वारा त्वचा संक्रमण तथा एलर्जी दोनों हो सकती हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, परमिंग के बाद बालों को कम से कम कितने दिनों तक नहीं धोना चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा परमिंग के बाद बालों को कम से कम दो दिनों तक नहीं धोना चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बाल किस श्रृंखला से बने होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा बाल प्रोटीन के बने होते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय स्त्रियों द्वारा शादी में पहनी जाने वाली मुख्य पोशाक कौन सी है?
तो इसका सही आंसर होगा वह मुख्य पोशाक साड़ी है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रक्रिया के अंतर्गत अंतर्वर्धित बालों के उगने की समस्या न के बराबर होती है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से थ्रेडिंग प्रक्रिया के अंतर्गत यह समस्या होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, परमानेंट हेयर स्ट्रेटनिंग के दुष्प्रभाव क्या हैं? तो इसका सही आंसर होगा इसके दुष्प्रभाव बालों की बनावट क्षतिग्रस्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बालों के जीवित हिस्से को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा बालों के जीवित हिस्से को बल्ब कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, साइड और ऊपर के बालों को सुलझाकर जब फ्री कॉल करने दिया जाता है तब उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा तब उसे साइड परिमाप कहते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, महिलाओं में किस कारण से ठोड़ी पर बालों का घना विकास हो जाता है? तो इसका सही आंसर होगा महिलाओं में निम्न में से दोनों ए तथा बी हार्मोनल असंतुलन और आनुवंशिकता दोनों के कारण ठोड़ी पर बालों का घना विकास हो जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बालों की सेटिंग किससे करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा बालों की सेटिंग ब्लो ड्राइंग से करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मेकअप के दौरान किस प्रकार का लाइट अच्छा माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा मेकअप के दौरान येलो तथा ब्लू दोनों लाइट अच्छे माने जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाइए ताकि आगे हमारी आने वाली वीडियो आपको इसी तरह समय समय पर मिलती रहे। और दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप ऐसे ही क्वेश्चन वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।